Hello students, NK Mittal law class में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पर Transfer Of Property Act का एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे। आज हम यहाँ पर Transfer Of Property Act के रिगार्डिंग section 52 को कवर करेंगे, जो कि अपने आप में ही एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। आज का लेसन है section 52 Transfer Of Property Act, जो कि एक डॉक्ट्राइन पर बेस है, Doctrine Of Lis Pendens. यहाँ पर यह जो दो वर्ड दे रखे गए हैं Lis Pendens, इसमें से इस शब्द का मतलब है सूट, वाद, और पेंडेंस का मतलब है पेंडिंग, विचाराधीन। अब बहुत सिंपल शब्दों में इस डॉक्ट्राइन को समझ लीजिए। देखिए, जब कोई प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी का मतलब इस section 52 के अंतर्गत अचल संपत्ति, इमूवेबल प्रॉपर्टी से माना जाता है। यह बात हमेशा याद रखिएगा, section 52 के तहत अचल संपत्ति, इमूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में बात की जा रही है। आगे चलते हैं। जब कोई प्रॉपर्टी जिसको लेकर कोर्ट में कोई मुकदमा, कोई सूट पेंडिंग में हो, तब वहाँ पर ऐसी डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी के जो सूट है उसके पेंडिंग रहते हुए जो सूट के पार्टीज़ हैं उनके द्वारा उस डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी को किसी थर्ड पार्टी को ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता है। इसी नियम को Doctrine Of Lis Pendens कहते हैं। बहुत सिंपल शब्दों में एक बार फिर से रिवीजन में समझ लो। देखो, अगर कोई प्रॉपर्टी है और उस प्रॉपर्टी पर कोई सूट दायर किया गया है, तो अब वो प्रॉपर्टी क्या बन गई, डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी हो गई। प्रॉपर्टी का मीनिंग अचल संपत्ति से है। जब वह मुकदमा कोर्ट में पेंडिंग है, तब उस टाइम पर जब वह मुकदमा चल रहा है, तब उस टाइम पर जो पार्टीज ऑफ सूट हैं उनके द्वारा पेंडिंग सूट के दौरान उस डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता है, ऐसा करने की मनाही है। अब यहाँ पर एक चीज़ समझ लो, यहाँ पर ट्रांसफ़र का meaning sale, mortgage, gift, lease सभी से माना जाएगा, वो किसी भी रूप में उसको ट्रांसफ़र नहीं कर सकता है। अब हम बात करते हैं इनके case law की, इनके important, most important case law की, जिसमें सबसे पहला नाम आता है बेलामी वर्सेस सबीने का केस है। यह इसका एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट लीडिंग केस है। और उसके बाद में भारत में इंडियन law में फैयाज हुसैन खां का केस है, जिसमें इस बात को अपनाया गया है।
अब हम बात करते हैं यहाँ पर section 52 के रिगार्डिंग उनके एसेंशियल्स एलिमेंट्स की। हम अब यह जानेंगे कि section 52 कहाँ पर लागू होता है, कहाँ पर अप्लाई होता है। तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहले section 52 को अप्लाई करने के लिए वहाँ पर एक सूट होना बहुत ज़रूरी है, वहाँ मुकदमा दायर होना बहुत ज़रूरी है। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप कवर कर लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए। जिस तारीख को कॉम्पिटेंट कोर्ट में उस प्रॉपर्टी का सूट प्रेजेंट किया गया है, उस दिन से ही सूट पेंडिंग मतलब कार्रवाई विचाराधीन उस दिन से मानी जाएगी और ऐसा सूट कोर्ट में तब तक पेंडिंग माना जाएगा जब तक कि उस पर फाइनल डिक्री या ऑर्डर नहीं आ जाता है। इसका मतलब फाइनल डिक्री और ऑर्डर आ जाने पर ही वह सूट समाप्त माना जाएगा। इसी के साथ में उस डिक्री का एग्जीक्यूशन भी होना ज़रूरी है। एक बात आप इसी में एक और बात आप नोट डाउन कर लीजिए, अगर मामला प्रॉपर अकिंचन से रिलेटेड है तब वहाँ पर सूट उस दिन प्रारंभ माना जाएगा जिस दिन प्रॉपर द्वारा एप्लीकेशन प्रस्तुत की गई है। लेकिन, लेकिन अभी भी आप इसमें एक पॉइंट और नोट डाउन कर लीजिए, लेकिन यदि प्रॉपर द्वारा दिया गया एप्लीकेशन रद्द कर दिया गया है तब वहाँ पर वह सूट पेंडिंग नहीं माना जाएगा। अब हम बात करते हैं इसके सेकंड एसेंशियल की, कॉम्पिटेंट कोर्ट की। सक्षम न्यायालय section 52 तभी अप्लाई होगा जब वहाँ पर वह सूट कॉम्पिटेंट कोर्ट में पेंडिंग होगा। यहाँ पर कॉम्पिटेंट कोर्ट का क्या मीनिंग है, सिंपल शब्दों में समझ लीजिए। जिस कोर्ट में सूट पेंडिंग है उस कोर्ट को उस सूट को डिसाइड करने का जुरिडिक्शन है। अब हम बात करते हैं इसके मोस्ट इम्पॉर्टेंट एसेंशियल की, जो कि है नॉट कॉल्यूसिव। इसका मतलब दुर्संधि, मतलब मिली भगत। बहुत सिंपल तरीके से समझ लो, जब पार्टी सूट लेकर आती हैं, जब पार्टीज ऑफ सूट कोर्ट में मुकदमा दाखिल करती हैं, अगर यह पता चल जाता है कि उनके बीच में पहले से ही सेटिंग हो रखी है, पहले से ही मिली भगत है उनकी, कि यहाँ पर मुकदमा लाया जाए और जो ट्रांसफरी है उसके राइट्स को डिफीट कर दिया जाए, तब ऐसे में अगर ऐसा कोई मुकदमा उन पार्टीज़ के द्वारा मिली भगत के आधार पर लाया जाता है, तब वहाँ पर हम ऐसे वाद को, ऐसे सूट को कपटपूर्ण वाद कहते हैं। और इसी के रिगार्डिंग यह केस भी है, अन्ना मल्ली वर्सेस मलियंदी के केस में बताया गया था कि यह आवश्यक नहीं है कि पार्टीज ऑफ सूट के बीच में मिली भगत पहले से ही मौजूद हो। हो सकता है यह मिली भगत, यह सेटिंग बाद में करी गई हो, तब भी फिर वहाँ पर section 52 अप्लाई नहीं माना जाएगा। एक और इम्पॉर्टेंट एसेंशियल section 52 के रिगार्डिंग प्रॉपर्टी। यहाँ प्रॉपर्टी का मीनिंग मैंने पहले भी बताया था, अचल संपत्ति से है, एक बार फिर बता दिया। और जिस प्रॉपर्टी को लेकर आप विवाद कर रहे हैं, जिस प्रॉपर्टी को लेकर आप सूट फाइल कर रहे हैं, वह प्रॉपर्टी ऐसी होनी चाहिए जिसको आसानी से पहचाना जा सकता हो। एक और क्वेश्चन, एक और एसेंशियल, जैसा कि हम जानते हैं general speaking doctrine of Lis Pendens यह कहता है कि अगर कोई मुकदमा किसी डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी के बारे में है और वह मुकदमा, वह सूट अभी कोर्ट में पेंडिंग है, तो जो वाद के पक्षकार हैं, जो पार्टीज ऑफ सूट हैं, उनके द्वारा उस प्रॉपर्टी को उस दौरान थर्ड पार्टी को ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता है। लेकिन अगर उनके द्वारा ऐसा कर दिया गया तब उसका रिज़ल्ट क्या होगा? तब रिज़ल्ट यह होगा कि वह ट्रांसफ़र वॉइडेबल माना जाएगा। क्या माना जाएगा? वह ट्रांसफ़र वॉइडेबल माना जाएगा। वॉइड नहीं है बल्कि वॉइडेबल माना जाएगा। ये बात आपको याद रखनी है। अब एक बात और इसमें समझ लीजिए, इस डॉक्ट्राइन के section 52 के भी कुछ एक्सेप्शन है जिन पर यह लागू नहीं होता है। अगर प्रॉपर्टी चल संपत्ति है, अगर प्रॉपर्टी मूवेबल प्रॉपर्टी है तो उस पर यह लागू नहीं होगा। अगर कोर्ट की परमिशन से ऐसा करा गया है तब वहाँ पर भी फिर section 52 अप्लाई नहीं माना जाएगा। इसी के साथ यहाँ क्लास कंप्लीट हो जाती है।